हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने PaisaToAayega यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपके लिए एक मज़ेदार इंडिकेटर लेकर आया हूं जिससे आप दस हज़ार के कैपिटल से ही बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। मेरा सिर्फ ये कहना है कि आप दस हज़ार के कैपिटल से सिर्फ आप पाँच सौ से हज़ार रुपये का प्रॉफिट अर्न करें, ज़्यादा लालच ना करें। दिन में सिर्फ दो ट्रेड करें, दो से ज़्यादा ट्रेड बिल्कुल ना करें। ये आदत आपको आपको लॉस करवा देगी, ठीक है। आप दो ट्रेड से ज़्यादा बिल्कुल भी ट्रेड आपको नहीं करनी है। ये जो मैं आपको इंडिकेटर आज शो कर रहा हूँ, इस इंडिकेटर की बहुत अच्छी खासियत बात है कि जब भी ये सिग्नल प्रोवाइड करता है तो बहुत अच्छे प्रॉफिट देता है। बस कंडीशन ये है कि आप रूल से काम करें। वीडियो में पूरा बताऊंगा, बैक टेस्टिंग करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है, लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, तो आप इसको पूरा देखें। आप इसमें टाइम फ्रेम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। banknifty मैंने चार्ट ओपन किया हुआ है, Tradingview का प्लेटफॉर्म है। मैं आपको यहाँ पर कौन से इंडिकेटर है मैं आपको आगे वीडियो बीच में बताता हूँ, तो आप वीडियो को बिल्कुल स्किप ना करें कोई भी, तो वीडियो को पूरा देखें। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपको क्या शो कर रहा है, आपको यहाँ पर शो कर रहा है जैसे कि हमारा बाय सिग्नल जा रहा है, तो एक, एक इसमें दो कंडीशन है। जब ये रेड लाइन को क्रॉस करके ऊपर जाता है, बाय सिग्नल है हमारा यहाँ पर, यहाँ हमारा बाय सिग्नल प्रोवाइड कर रहा है, तो हम इसके सेकंड कैंडल पे बाय कर लेंगे अप साइड के लिए, ठीक है। सेकंड कैंडल पे हम बाय करेंगे अप साइड के लिए। इसका रूल क्या होगा, इसके दो रूल्स हैं। जब ये sell side signal sell provide करता है, दोबारा सेल सिग्नल प्रोवाइड करता है, या तो आप तब एग्जिट हो जाओ या फिर आप अपना स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जाएं। स्टॉप लॉस कहां पर आपको लगाना है, स्टॉप लॉस आपको जो लगेगा, स्टॉप लॉस आपका प्रीवियस लो लगेगा। प्रीवियस जैसे ये लो है आपका, यहाँ पर प्रीवियस लो रहेगा, ये आप अपने हिसाब से लगा सकते हैं। मेरे हिसाब से प्रीवियस लो ही लगेगा, ठीक है। आप इतना ही लगाएं क्योंकि कभी-कभी छोटे-छोटे प्रीवियस होते हैं, अगर ये बड़ा है तो आप अपने हिसाब से छोटा लगा सकते हैं। इसमें दूसरी कंडीशन क्या है, मैं आपको सेल साइड बता रहा हूँ, यही सेम टू सेम आपको बाय साइड ही मिल जाती है। अगर ये हमारी रेड वाली लाइन के नीचे अगर सेल साइड मिलता है तो इसमें हंड्रेड परसेंट ब्लास्ट होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट ब्लास्ट होगा ही होगा। हमें कैसे इसमें काम करना है, हमें क्या करना है, हम जहां पर ये सेल प्रोवाइड सिग्नल प्रोवाइड हुआ, इसकी सेकंड कैंडल पर रेड रेड वाली नीचे डाउन साइड में हमें रेड कैंडल चाहिए, सेकंड कैंडल या फिर थर्ड कैंडल जो भी मिलेगी, ठीक है, कोई भी मिले, चाहे वो दूसरे नंबर पे मिले चाहे वो तीसरे नंबर पे मिले, सिर्फ और सिर्फ हमें रेड कैंडल चाहिए। अगर बाई चांस यहाँ पर ग्रीन मिल जाती तो हम थर्ड कैंडल का वेट करते हैं, ठीक है। एक मतलब हमें रेड कैंडल चाहिए, चाहे वो कभी भी कहीं भी बन जाए, ठीक है। लेकिन फर्स्ट कैंडल पर हमें सेल नहीं करना। सेकंड कैंडल हमारी रेड ही बनी है तो हमने यहाँ पर सेल किया। सेल करने के बाद आपको देख लिए कितना अच्छा प्रॉफिट मिल गया। या तो बाय साइड पे निकल जाएंगे आप, या फिर इसको स्टॉप लॉस को ट्रेल करेंगे। इसमें आप, इसमें दो कंडीशन है। इसमें आपको क्या करना है काम कि टाइम फ्रेम कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, टाइम फ्रेम कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर जैसे यहाँ पर देखिए फॉल सिग्नल मिला है, इस रेड लाइन के नीचे अगर मिले मिला है तो इसका मतलब ये हमारा फॉल सिग्नल है, हम यहाँ बाय साइड नहीं जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ सेल साइड ही काम करेंगे, ठीक है, सिर्फ सेल सेल साइड ही हम काम करेंगे। यहाँ देखिए हमें बाय साइड सिग्नल मिला है तो हम यहाँ प्रॉफिट बुक करेंगे। मैंने आपको बताया ना सेल साइड में डाउन मिले, अगर ये हमारा रेड वाली लाइन के ऊपर हमें बाय सिग्नल मिल रहा है, देखिए बाय सिग्नल ऊपर है, जैसे यहाँ पर नीचे से आपको शो कर रहा होगा, आपको यहाँ पर नीचे शो कर रहा है, ठीक है, यहाँ पर हमें छोटा प्रॉफिट मिल सकता है, ठीक है। लेकिन अगर ये ऊपर शो कर जाता है, अगर ये ऊपर शो करता है तो हंड्रेड परसेंट हमें प्रॉफिट अच्छा ही मिलेगा, ठीक है, हमें अच्छा ही प्रॉफिट मिलेगा। ये हमारी कैंडल्स थोड़ी सी आ, हमारा कलर चेंज है इस कैंडल्स का, तो आप जो हमारी जो येलो लाइन है, ये येलो कैंडल्स है, ये ये हमारी ग्रीन कैंडल है और रेड वाली नॉर्मल रेड कैंडल है, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर हमें दोबारा ग्रीन सिग्नल मिला है तो हमने यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर हमने इसकी ग्रीन ग्रीन कैंडल पर हमने बाय किया और प्रॉफिट बुक किया, ठीक है। प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा, आप इस स्ट्रैटेजी को पूरा वर्क करके देखें, प्रॉफिट अच्छा मिलेगा। बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी है, ये देखिए कितनी अच्छी स्ट्रैटेजी है, आपको बहुत अच्छे अच्छे प्रॉफिट करने को मिलेंगे। ये देखिए कितना अच्छा प्रॉफिट मिला हुआ है। हाँ, मैंने छोटे टाइम फ्रेम पर स्कैल्पिंग दिखाई है आपको, बड़े टाइम फ्रेम पे भी यूज़ कर सकते हैं आप, पाँच मिनट के, तीन मिनट के, पंद्रह मिनट के आप टाइम फ्रेम पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको साइड इंडिकेटर बता देता हूँ। पहला आपको इंडिकेटर यहाँ पे सर्च करना है थामा, T R A M A, थामा, ठीक है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है, वन क्लिक करना है, आपको इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करनी, ठीक है। दूसरा इंडिकेटर आपको क्लिक करना है सुपर ट्रेंड, कौन सा क्लिक करना है, सुपर ट्रेंड। ये आ रहा है केविन, केविन का करके इस पर क्लिक करेंगे, इसकी सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद आपको इनपुट में जाना है, ए टी आर मल्टीप्लायर जो यहाँ पर थ्री होगा आपको यहाँ पर फोर कर देना है, ठीक है। स्टाइल में जाएंगे, आपको यहाँ पर अप ट्रेंड बिगन इसको अनटिक करना है, यहाँ पर अनटिक करना है, ये सिर्फ इसको टिक रखना है, इन दोनों को डाउन ट्रेंड और डाउन ट्रेंड बिगिंस को अनटिक करना है और ओके कर देना है। आपका इंडिकेटर पूरा रेडी हो चुका है और बहुत ही अच्छी स्ट्रैटेजी है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बैक टेस्टिंग आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि आप मेहनत करेंगे तो आपको प्रूफ होगा कि वीडियो स्ट्रैटेजी कितनी अच्छी है। देखिए कितनी अच्छी स्ट्रैटेजी है। तो मिलते हैं एक अच्छी वीडियो में एक अच्छी स्ट्रैटेजी के साथ, ठीक है। Thank you so much.